हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे अपने YouTube channel Totalstudy Iq में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि क्या उत्तर लेखन में M P P S C I S के उत्तर लेख लिखते समय हमें शब्द सीमा का ध्यान रखना चाहिए, पालन करना चाहिए, इसी के बारे में बात करेंगे, इसकी क्या सच्चाई है। तो पहले मैं आपको बोलना चाहता हूँ, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर दें, या आप भी इसी प्रकार की वीडियो की मतलब हेल्प चाहते हैं तो। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबाएँ, जिससे हमारे वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। तो आइए हम शुरुआत करते हैं। देखिए, हम जीएस के जितने पेपर रहते हैं उनमें लगभग हमको चार हज़ार शब्द लिखने पड़ते हैं तीन घंटे में। कितने लिखने पड़ते हैं? तीन घंटे में। ये मैं आईएएस की बात कर रहा हूँ, ठीक है। या फिर किसी किसी में पाँच हज़ार शब्द भी लिखने पड़ते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें बारह क्वेश्चन मतलब साढ़े बारह मार्क्स की बीस क्वेश्चन आते हैं, ढाई सौ का रहता है। तो आप जैसे करोगे तो ये लग चार चार हज़ार के आस चार हज़ार होता है, यानी कि हमको एक सौ अस्सी मिनट में बीस क्वेश्चन, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए हमें नौ मिनट मिलते हैं। और आई ए एस के क्वेश्चन का आपको मालूम है लेवल कैसा आता है, उसका आपको ये तो नहीं आप बुक पढ़ के गए वो लिख दिया, आपको मतलब क्वेश्चन बनाना पड़, आंसर बनाना पड़ता है उसका। पहले आपको ये फ्लो चार्ट वगैरह, ट्री वगैरह ये सब बनाना पड़ता है, ग्राफ कार्य, तब आप क्वेश्चन का आंसर लिखोगे, सोचना पड़ता है। तो आप देख सकते हैं कि मतलब नौ मिनट में ही आपको एक क्वेश्चन लिखना है, आपको सब कुछ करना है आपको नौ मिनट में। नौ मिनट में यानी कि आपको दो सौ शब्द लिखने हैं लगभग। आप मान लीजिए डेढ़ डेढ़ पेज, डेढ़ दो पेज, डेढ़ पेज मान सकते हैं आप। नौ मिनट में, नौ मिनट में क्वेश्चन का आंसर सोचना भी है, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको डायरेक्ट लिख देना ही है, ठीक है। अभी हम आई ए एस की बात कर रहे हैं, ठीक है। एक मिनट में पच्चीस शब्द लगभग, यदि मैं मिनट में निकालूँ ना तो एक मिनट में आपको पच्चीस शब्द लिखने पड़ते हैं। तो आप देख लें, यदि आपकी स्पीड इतनी हो, इससे ज़्यादा, तो ये आप सोचें कि मैं मतलब ज़्यादा लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ। मतलब यदि अपनी स्पीड इतनी है ही नहीं, अपन लिख पाते हैं बीस शब्द, तो आप ये ना सोचें कि हम ज़्यादा भी लिख सकते हैं। दूसरा, हमने देखा, आपने देखा होगा कि हिंदी मीडियम में तो मतलब एक प्रॉब्लम और भी रहती है लिखते समय। ये देखा गया कि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट इंग्लिश वालों की तुलना में कम लिखते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ मात्राएँ कुछ पीछे से लगती हैं, कुछ नीचे लगती हैं, कुछ ऊपर लगती हैं, और इंग्लिश में सभी मात्राएँ शब्द के बाद में ही लगती हैं। तो ये हिंदी मीडियम में लाइन और लाइन भी खींची जाती है ना, तो इसका भी मतलब काफ़ी लाइन खींचने में और ये मात्राएँ लगाने में भी हमारा काफ़ी टाइम चला जाता है। तो इसमें भी हम लोग थोड़ा कम लिख पाते हैं इंग्लिश मीडियम की वालों की तुलना में। लेकिन एम पी पी एस सी में लाइन वाली कॉपी मिलती है, तो वहाँ पे मतलब जो स्टूडेंट को फ़ायदा मिलता है, वहाँ पे मतलब लाइन नहीं खींचनी पड़ती उसमें। लाइन आई ए एस में तो बिना लाइन वाली कॉपी मिलती है। और आर ए एस में एक अच्छा फ़ायदा ये है, आर ए एस जो राजस्थान प्रशासनिक सेवा है, उसमें ये फ़ायदा है कि वहाँ पे क्या रहता है, जो क्वेश्चन पेपर अलग नहीं मिलता, वही question question paper cum answer sheet एक ही रहता है। तो उसमें मतलब आपको लिखना पड़ता है कि मतलब, तो आपको ये मदद हो जाती है कि हाँ मेरे को इतनी जगह में लिखना है।
तो कहने का मतलब जिन लोगों की स्पीड कम है वो ज़्यादा शब्दों के बारे में ना सोचें। और मैं वैसे भी यूपीएससी भी एक सीमा देता है, जैसे यदि आपने मेंस का पेपर देखा होगा ऐसे का, तो उसमें लिखा रहता है कि ये मतलब एक हज़ार से बारह सौ शब्दों में, ठीक है, एक सौ पच्चीस मार्क्स का एक ऐसे एक रहता है, ठीक है, एक क्वेश्चन। तो मतलब यदि इसका एवरेज निकालेंगे तो ग्यारह सौ, तो मतलब ये ये यहाँ पे डायरेक्ट भी तो बोल सकता था कि एक हज़ार या बारह सौ, लेकिन इसने भी एक सीमा दी है ना, तो अपन मतलब यदि देखो देखेंगे अपन यहाँ पे तो कितने लगभग दस परसेंट के आसपास हम शब्द इधर उधर कर सकते हैं लगभग मानेंगे तो, ठीक है। जैसे एक हज़ार का दस परसेंट इधर ज़्यादा, इसका एक कम, ठीक है, तो हम इतना कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम प्रॉपर mppsc के बारे में कि mppsc के लिए हमें mppsc का क्या कहता है। जैसे पेपर का यदि analysis करें, पेपर में कितने क्या मार्क्स का, देखिए mppsc में आंसर wrtting की शब्द सीमा के बारे में हम बता रहे हैं। तो देखिए इसमें क्या है, पार्ट जो जीएस के पेपर की बात कर रहा हूँ मैं पहले, पार्ट दो पार्ट में पेपर डिवाइड रहता है। पार्ट ए में क्या रहता है, पंद्रह क्वेश्चन रहते हैं, एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का रहता है। शब्द सीमा लगभग जैसे इसमें पचास शब्द दी नहीं रहती, एक दो पंक्ति दी रहती, लेकिन छः जो छः मार्क्स का क्वेश्चन रहता है, दस क्वेश्चन, उसमें शब्द सीमा सौ दी ही रहती है। तो हम ये मान रहे हैं कि जो छः मार्क्स का है सौ है तो तीन का पचास शब्द, यानी कि इसमें हो गए साढ़े पंद्रह पर पचहत्तर, साढ़े सात सौ शब्द, ठीक है। फिर इसके बाद में दस क्वेश्चन आते हैं छः छः मार्क्स के, तो ये हो गए एक हज़ार शब्द, ठीक है। फिर आते हैं तीन क्वेश्चन तीन तीन सौ मार्क्स, ये हो गए नौ सौ क्वेश्चन। इसी प्रकार से पार्ट बी भी इसी प्रकार से रहता है। यदि हम टोटल शब्द देखें तो लगभग तिरपन सौ शब्द हो जाते हैं, जीएस वाले पेपर की बात कर रहा हूँ। तो इसमें तो आपको देखो तीस शब्द पर मिनट लिखने पड़ते हैं, यानी कि जो आईएएस था उसमें पच्चीस शब्द से भी ज़्यादा। लेकिन इसमें एक इसमें एक चीज़ रहती है कि इसमें क्वेश्चन रहते हैं ना जो ज़्यादा मतलब डिफिकल्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, मतलब ज़्यादा डायरेक्ट स्ट्रेट लाइन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप बुक बुक में पढ़ के आओगे तो आप लिख सकते हो, मतलब इसमें आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता, अपनी अपनी तरफ से जो बुक में आप पढ़ के आए हो वही आप लिख दोगे। लेकिन आईएएस में ऐसा नहीं है, आईएएस में आपको आंसर सोचना पड़ता है। अब बात करते हैं mppsc की ऐसे की, तो ऐसे में आपको दो तीन ऐसे लिखने पड़ते हैं जिसमें दो घंटे रहते हैं। एक ऐसे की सीमा रहती है फर्स्ट वाली पचास मार्क्स एक हज़ार शब्द, ठीक है। दो ऐसे रहते हैं उनकी ये ढाई ढाई सौ सब शब्द रहती है, यानी कुल टोटल इसमें कितने लिखने पड़ते हैं हमें पंद्रह सौ शब्द एक सौ बीस मिनट में, यानी कि एक मिनट में लगभग चौदह या तेरह शब्द। तो यहाँ पे शब्द मतलब हमें मतलब काफ़ी कम है, हम लिख लेंगे इतना, लेकिन इसमें क्या है आपको काफ़ी रफ वर्क करना पड़ता है। ऐसा नहीं है ऐसे ऐसे की लिखावट मतलब जो जीएस के पेपर से काफ़ी डिफरेंट रहती है। तो आप ये मैंने आपको बताया है। तो ठीक है दोस्तों, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। तो आप ये आप शब्द सीमा के बारे में ज़्यादा कन्फ्यूज ना हो, मैंने पूरा आपको बता दिया है। यदि आपके शब्द सीमा इससे ज़्यादा होती है, mppsc में थोड़ा ज़्यादा शब्द लिखने पड़ते हैं, तो यहाँ पे आप ज़्यादा मतलब हो सके तो शब्द सीमा का पालन बिल्कुल करें। तो ठीक है दोस्तों, हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।